हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची मासिक मूल्यांकन Monthly Assessment. तो ये माह सितंबर का है और सत्र एक दो हज़ार इक्कीस से बाईस का है। और ये कौन सा है? तो एट क्लास का है। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोग मैथ का सॉल्यूशन देखे थे। आज की इस वीडियो में हम लोग साइंस का क्वेश्चन आंसर को करेंगे। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, लिंक पर जाकर क्लिक करें या फिर प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसमें पहला विषय हिंदी दिया गया है, तो इस वीडियो में हम लोग हिंदी का नहीं, तो इस वीडियो में हम लोग साइंस का सॉल्व करेंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट वीडियो में, फिर दूसरे वीडियो में हम लोग हिंदी और इंग्लिश का और और भी सब्जेक्ट, बाकी सब्जेक्ट को इसमें सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, विज्ञान में वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। पहला प्रश्न कहता है कि बल जिसकी दिशा सदैव गति की दिशा के विपरीत होती है क्या कहलाता है? ऑप्शन ए में संपर्क बल, ऑप्शन बी में पेशीय बल, ऑप्शन सी में घर्षण बल और ऑप्शन डी में दिया हुआ है चुंबकीय बल। तो फ्रेंड्स, इसमें जब बल जिस दिशा में जो गति होता है ना, तो उसके विपरीत जो होता है ना, वो घर्षण बल काम करता है। कौन सा बल काम करता है फ्रेंड्स? घर्षण बल। आगे दूसरा प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। दूसरा प्रश्न क्या कहता है? प्रश्न दो कहता है, मान लीजिए एक दुकान में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई है, आप आग पर नियंत्रण के लिए कौन सा उपाय करेंगे? ऑप्शन ए में कहता है जल का छिड़काव करेंगे, ऑप्शन बी में स्विच को ऑफ करेंगे, ऑप्शन सी अग्निशामक दल को खबर करेंगे, या फिर ऑप्शन डी सभी विकल्प सही है। तो फ्रेंड्स, इसमें इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि फ्रेंड्स जल का छिड़काव हम कर नहीं सकते हैं क्योंकि विद्युत का सुचालक होता है। अगर हम जल छिड़काव करेंगे तो उसमें करंट पास हो सकता है, हमें करंट भी लग सकता है। और स्विच, स्विच को ऑफ करने अगर जाएंगे तो स्विच में ऐसा भी होता होगा कि स्विच पर भी करंट आता हो, तो स्विच से भी हमें करंट लग सकता है। इसीलिए क्या करेंगे फ्रेंड्स, ऑप्शन सी में अग्निशामक दल को खबर करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको नोट करते चलिएगा। अगला प्रश्न को देखते हैं। फ्रेंड्स, इसमें अगला प्रश्न है लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न तीन, प्रदीप्त एवं अप्रदीप्त वस्तुओं में अंतर को उदाहरण सहित बताएं। फ्रेंड्स, इसका उत्तर देखेंगे। प्रदीप्त वस्तुएं जिसे इंग्लिश में कहते हैं ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स, और प्रदीप्त वस्तुएं जिसे इंग्लिश में कहते हैं नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स। तो फ्रेंड्स, प्रदीप्त वस्तुएं क्या है? तो वे वस्तुएं जो प्रकाश उत्सर्जित करती है उसे प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, जैसे सूर्य, तारे, विद्युत बल्ब, आग, जलती हुई मोमबत्ती इत्यादि।
और अप्रदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं जो प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है उसे अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, जैसे चंद्रमा, ग्रह, लकड़ी, पुस्तक, मानव, दर्पण, दीवार इत्यादि। तो फ्रेंड्स इसमें प्रदीप्त वस्तुएं और अप्रदीप्त वस्तुएं में अंतर स्पष्ट करना था, जिसे हम अंतर स्पष्ट किए। प्रदीप्त वस्तु वे वस्तुएं होता है जो उसका अपना लाइट होना चाहिए, उसका खुद का रोशनी होना चाहिए। जैसे सूर्य का जैसे खुद का रोशनी है, तारे का खुद का रोशनी है, उसका अपना रोशनी है, अपना प्रकाश है। विद्युत बल्ब, जैसे विद्युत बल्ब होता है तो विद्युत बल्ब किसी दूसरे के सहायता से नहीं जलता है, वो उसका खुद का प्रकाश होता है। जैसे आग जलता है तो आग का खुद का रोशनी होता है, किसी दूसरे का नहीं होता है। आग जलती हुई मोमबत्ती, जैसे मोमबत्ती जलाते हैं तो उसका खुद का रोशनी होता है, खुद का प्रकाश होता है। तो इस तरह के वस्तु को हम लोग क्या कहेंगे, प्रदीप्त वस्तुएं। और इसमें अप्रदीप्त वस्तुएं तो वैसा वस्तुएं जो खुद से प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है, किसी दूसरे के मदद से या फिर उसका अपना खुद का प्रकाश नहीं होता है, वैसे वस्तु को क्या कहेंगे, अप्रदीप्त वस्तुएं कहेंगे। जैसे चंद्रमा हुआ, चंद्रमा जैसे चमकता है, लगता है कि चंद्रमा का खुद का अपना रोशनी है। ये चंद्रमा जो चांदनी है, चंद्रमा, वो खुद का अपना रोशनी नहीं है, ये सूर्य के प्रकाश के वजह से ये चंद्रमा चमकता है। और ये ग्रह, जैसे ग्रह हुआ, लकड़ी, पुस्तक, मानव, दर्पण, जिसको आईना कहते हैं, जैसे हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, तो ये दर्पण, दीवार, ये सब, ये सारे जितना भी वस्तु हैं ये क्या है, अप्रदीप्त वस्तुएं हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब अगला प्रश्न को देखते हैं। तो प्रश्न चार में क्या कहता है, बिजली मिस्त्री विद्युत उपकरणों जैसे स्विच बोर्ड, बिजली के तार आदि के मरम्मत का कार्य करते समय हाथों में रबड़ के दस्ताने पहनकर क्यों काम करते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें कहता है कि जो बिजली का जो मिस्त्री होता है वो विद्युत मतलब बिजली का जो काम करता है, उस बिजली बिजली के काम करते समय क्या करता है, स्विच बोर्ड और बिजली के तार इत्यादि जो और भी बहुत सारा जो इलेक्ट्रॉनिक बिजली से संबंध कुछ भी मरम्मत जो करते हैं, काम करते समय क्या करते हैं, अपने हाथ में दस्ताने पहन लेते हैं, रबड़ के दस्ताने पहन लेते हैं। तो क्यों पहनते हैं, तो चलिए इसका आंसर को देखते हैं। तो फ्रेंड्स चार नंबर का आंसर क्या हुआ कि रबड़ के दस्ताने विद्युत रोधक होते हैं, ये विद्युत मिस्त्री को विद्युत झटके से बचाते हैं। यही कारण है कि विद्युत स्विच बोर्ड, बिजली के तार आदि के मरम्मत का कार्य करते समय अपने हाथों में रबड़ के दस्ताने पहनकर काम करते हैं। तो फ्रेंड्स जो रबड़ के जो दस्ताने होते हैं जो हाथ में पहनते हैं बिजली बिजली मिस्त्री, तो वो जो होते हैं वो दस्ताने जो होता है वो विद्युत, उसमें करंट नहीं लगता है, वो जो होता है विद्युत रोधक, उससे करंट पास नहीं होता है। जिस इसीलिए क्या करते हैं, विद्युत जो मिस्त्री होता है, जो बिजली मिस्त्री होता है उसी को विद्युत बोलते हैं। विद्युत का मतलब बिजली, तो विद्युत जो बिजली मिस्त्री होता है वो क्या करता है, झटके से बचने के लिए वो अपने हाथों में रबड़ के दस्ताने पहन लेते हैं। यही कारण है कि विद्युत स्विच बोर्ड, बिजली के तार या फिर और भी कोई मरम्मत काम करता है बिजली से रिलेटेड, तो वो हाथ में अपने रबड़ के दस्ताने पहनकर काम करते हैं। फ्रेंड्स आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, ये लॉन्ग क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए प्रश्न पाँच में कहता है कि किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक विकास में पोषक तत्वों की क्या आवश्यकता एवं भूमिका है, वर्णन करें। तो फ्रेंड्स इसमें किशोरावस्था में जो होता है उसका जो शारीरिक विकास जो होता है, तो शारीरिक विकास में जो पोषक तत्वों की आवश्यकता होता है और भूमिका होता है उसका वर्णन करने का आता है इसमें। तो चलिए इसको वर्णन करते हैं। तो फ्रेंड्स पाँच नंबर का उत्तर में लिखेंगे अब हम लोग, किशोरावस्था पोषण की दृष्टि से एक संवेदनशील समय होता है जब तेज शारीरिक विकास के कारण पौष्टिक आहार की मांग में वृद्धि होती है। किशोरावस्था के दौरान लिए गए आहार संबंधी आचरण पोषण संबंधी समस्याओं में योगदान कर सकते हैं, जिसका स्वास्थ्य एवं शारीरिक क्षमता पर आजीवन असर रहता है। आगे देखिए, iron iron folic acid, vitamin A और आयोडीन सहित विटामिन और खनिज की कमियों को रोकने के लिए भोजन का सुदृढ़ीकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो फ्रेंड्स इसमें आयरन है और फोलिक एसिड, विटामिन ए और आयोडीन सहित विटामिन और खनिज की कमियों को क्या करता है, रोकने के लिए भोजन का सुदृढ़ीकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो फ्रेंड्स ये थे विज्ञान के प्रश्न, जिसका सारा क्वेश्चन हो गया। आप इसे अपने कॉपी पर नोट कर लीजिएगा। यदि ये वीडियो आपको समझ में आया तो लाइक, शेयर और यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंचते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट विषय को लेकर। तब तक के लिए बाय, thanks for watching.